भारत जोड़ो यात्रा अब तक करीब 3500 किलोमीटर का सफर तय कर चुकी है और अब अपने अंतिम पड़ाव की तरफ बढ़ रही है। अभी यात्रा पंजाब में है, जिसके बाद यात्रा पहाड़ी राज्य में प्रवेश करेगी और घाटी में जाकर समाप्त हो जाएगी। ऐसे में कई सवाल खड़े हो गए हैं कि क्या है Congress का नया प्लान, इस यात्रा से Congress को क्या हुआ फायदा, अब जनता से कैसे जुड़ेगी Congress, इस यात्रा ने Congress को कैसे किया मजबूत। जैसे जैसे यात्रा अंतिम पड़ाव की तरफ बढ़ रही है, ये सवाल उठ रहे हैं कि इस यात्रा के खत्म होने के बाद Congress का अगला प्लान क्या है। नमस्कार, मैं हूं अंशिता श्रीवास्तव। तो आज की स्पेशल रिपोर्ट में बात Congress के नए प्लान की। पिछले साल 7 सितंबर को जब Congress ने अपनी भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की थी, उस समय Congress को काफी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा। विरोधियों ने राहुल गांधी को Congress जोड़ो यात्रा निकालने की सलाह दी थी। इतना ही नहीं, राहुल गांधी को कभी जूतों को लेकर तो कभी उनकी टी शर्ट को लेकर घेरा गया। लेकिन राहुल गांधी के नेतृत्व में भारत जोड़ो यात्रा लगातार आगे बढ़ती रही और कन्याकुमारी से शुरू हुई ये यात्रा अब पंजाब में है और अपने अंतिम पड़ाव यानी श्रीनगर की तरफ लगातार बढ़ रही है। 30 जनवरी को राहुल गांधी श्रीनगर में झंडा फहराएंगे, जिसके साथ भारत जोड़ो यात्रा समाप्त हो जाएगी। लेकिन इसी के साथ कई सवाल खड़े होने लगे हैं कि भारत यात्रियों का सफर क्या यहीं पूरा हो रहा है या फिर Congress का आगे के लिए कुछ और प्लान है। ऐसे में अब Congress ने अपने आगे के प्लान को बताया है। 30 जनवरी को भारत जोड़ो यात्रा खत्म हो रही है, लेकिन इससे पहले ही Congress एक अभियान की शुरुआत करने वाली है, जिसका नाम हाथ से हाथ जोड़ो अभियान रखा गया है। इस अभियान का नेतृत्व Congress महासचिव प्रियंका गांधी करेंगी। इस अभियान की शुरुआत 26 जनवरी से होगी, जो 26 मार्च को समाप्त हो जाएगा। इस अभियान में Congress करीब 2.5 लाख ग्राम पंचायतों, 6 लाख गांव और 10 लाख से ज्यादा मतदान केंद्रों तक जाएगी।
आज मैं हाथ से हाथ जोड़ो अभियान के बारे में और कुछ जानकारी देना चाहता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, 26 जनवरी से लेकर 26 मार्च तक Congress पार्टी ने हाथ से हाथ जोड़ो अभियान की घोषणा की है। ये त्रिस्तरीय अभियान है, ब्लॉक के स्तर पर, जिले के स्तर पर और राज्य के स्तर पर। इस अभियान के दौरान हमारे ढाई लाख ग्राम पंचायत, करीब छह लाख गांव और करीब 10 लाख मतदान केंद्र को कवर किया जाएगा।
इस अभियान की जानकारी देते हुए Congress सांसद जयराम रमेश ने आगे बताया कि हाथ से हाथ जोड़ो अभियान भारत जोड़ो यात्रा का विस्तार है। इस अभियान के तहत Congress भारत जोड़ो यात्रा का संदेश राजनीतिक भाषा में बताएगी। Congress कार्यकर्ता देश के हर परिवार को राहुल गांधी जी का एक खत और मोदी सरकार की विफलताओं की चार्जशीट सौंपेंगे।
भारत जोड़ो यात्रा का जो संदेशा है उसको राजनीतिक भाषा में बदलकर, चुनावी भाषा में बदलकर हर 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 घर में पहुंचाने की प्रयास की जाएगी हमारे संगठन की ओर से। इस संदर्भ में हमारे जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन ने सभी पीसीसी को खत लिखा है। अगर वो कॉपी आपके पास नहीं है वो भी आपको मिल जाएगा। 24 दिसंबर को उन्होंने लिखा था किस ढंग से तैयारी होनी चाहिए राज्य के स्तर पर, जिले के स्तर पर, ब्लॉक के स्तर पर, और वो तैयारियां शुरू हो गई हैं हर एक राज्य में और 26 जनवरी को इसकी शुरुआत हर राज्य में होगा। यात्राएं होंगी, जैसा कि मैंने कहा, महिला यात्राएं होंगी, पर हर ब्लॉक में अलग से अलग यात्राएं होंगी, अलग विषयों को लेकर। और ये राहुल जी का खत और जो चार्जशीट तैयार किया गया है Congress पार्टी की ओर से, वो Congress कार्यकर्ता हर घर तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे।
Congress का हाथ से हाथ जोड़ो अभियान बता रहा है कि Congress अब जनता से उसका संपर्क टूटने नहीं देना चाहती है। जाहिर है, अब तक के सफर में Congress को आम जनता से सीधे जुड़ने का मौका मिला है। Congress ने जनता की तकलीफों को करीब से जाना है, तो वहीं जनता को भी Congress को समझने का मौका मिला है और अब तक के सफर में पार्टी को जनता का भरपूर प्यार और समर्थन भी मिला है। ऐसे में Congress इस कनेक्शन को और मजबूत करना चाहती है और जमीनी स्तर पर एक्टिव रहना चाहती है, जिससे जनता के बीच में रहे और आगामी चुनावों में पार्टी को इसका फायदा मिले। Congress ने इस अभियान की शुरुआत भारत जोड़ो यात्रा को मिली अपार सफलता को देखते हुए ही किया है और भारत जोड़ो यात्रा ने लोगों में Congress के लिए जो प्यार पैदा किया है, Congress उसे कम नहीं होने देना चाहती। यही वजह है कि भारत जोड़ो यात्रा के खत्म होने से चार दिन पहले ही Congress इस अभियान की शुरुआत कर रही है। Congress अपने और जनता के बीच अब संपर्क नहीं टूटने देना चाहती। इस बात का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि भले ही यात्रा विश्राम पर रही हो, लेकिन राहुल गांधी लगातार सक्रिय बने हुए हैं। पिछले दिनों जब यात्रा नौ दिन के आराम पर थी, उस दौरान भी राहुल लगातार सक्रिय बने हुए थे। कभी बाजार में नजर आए तो कभी मीडिया से मुखातिब हुए थे। वहीं राहुल ने लुधियाना में ब्रेक के दौरान देश की जनता तक अपना संदेश पहुंचाने के लिए खुला खत भी लिखा था, जिसमें उन्होंने अपने 3500 किलोमीटर के सफर के दौरान के अनुभवों को साझा किया। साथ ही देश के लिए उनका क्या सपना है, क्या संकल्प है, ये भी जनता को बताया। राहुल ने लिखा, भारत जोड़ो यात्रा ने उन्हें सिखाया है कि मेरे व्यक्तित्व और राजनीतिक जीवन का लक्ष्य एक ही है, हक की लड़ाई में कमजोरों की ढाल बनना और जिनकी आवाज दबाई जा रही है उनकी आवाज उठाना। मेरा सपना हमारे देश को अंधेरे से उजाले की ओर, नफरत से मोहब्बत की ओर और निराशा से आशा की ओर ले जाना। इस लक्ष्य को पाने के लिए मैं भारत को एक महान संविधान देने वाले हमारे महापुरुषों के बताए हुए सिद्धांतों और मूल्यों को अपना आदर्श बनाकर आगे बढ़ूंगा। राहुल गांधी ने भारत की आर्थिक स्थिति पर चिंता जाहिर करते हुए कहा, भारत आर्थिक मुश्किलों से गुजर रहा है, युवा बेरोजगार हैं, महंगाई बढ़ रही है, एक धर्म को दूसरे धर्म, जाति को दूसरी जाति और एक भाषा को दूसरी भाषा से लड़ाया जा रहा है। आपसी नफरत और झगड़ा हमारे देश के विकास में बाधक है। मेरा आप सभी को यही संदेश है कि डरो मत, दिल से डर निकाल दो, नफरत अपने आप खत्म हो जाएगी। इसके साथ ही राहुल ने अपने संकल्प के बारे में जानकारी दी। राहुल गांधी ने लिखा कि सड़क से लेकर संसद तक इन बुराइयों के खिलाफ लड़ूंगा। मैं एक ऐसा भारत बनाने के लिए दृढ़ संकल्पित हूं जहां किसानों को उनकी फसल का सही दाम मिले, युवाओं को रोजगार मिले, छोटे और मध्यम वर्ग के उद्योगों को प्रोत्साहन मिले, डीजल पेट्रोल सस्ता हो, रुपया डॉलर के सामने मजबूत हो और गैस सिलेंडर की कीमत पाँच सौ रुपए से अधिक ना हो। इसके साथ ही इस यात्रा के जरिए Congress को विपक्ष को भी जोड़ने का मौका मिला है। जो दल Congress को साइडलाइन करने की कोशिश में थे, वो सभी दल अब Congress के नेतृत्व को स्वीकार करने का विचार कर रहे हैं। Congress ने किस दलों को यात्रा के समापन में शामिल होने का न्योता भेजा है, जिनमें से कई दलों ने शामिल होने की घोषणा कर दी है। ये भी भारत जोड़ो यात्रा की सफलता ही है, जिसका परिणाम अब 2024 में देखने को मिलेगा। और इसी सफलता का नतीजा है कि Congress भारत जोड़ो यात्रा पार्ट टू निकालने पर विचार कर रही है, जो पश्चिम से पूर्व की तरफ निकाली जाएगी। यात्रा का दूसरा चरण भी 2 अक्टूबर को गुजरात कच्छ से शुरू हो सकता है, जो पूर्वोत्तर में कोहिमा में समाप्त होगा। यानी Congress ने साफ कर दिया है कि अब Congress के कदम थमने वाले नहीं हैं और ये सिलसिला अब 2024 तक ऐसे ही जारी रहेगा। और Congress की प्लानिंग बीजेपी को तो भारी पड़ने ही वाली है, क्योंकि Congress अब बीजेपी को कोई मौका नहीं दे रही है। तो आज की स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे एक और स्पेशल रिपोर्ट के साथ। नमस्कार।